जैसा कि आप सभी देख रहे हैं आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही इंपोर्टेंट है माना व्रेदय ओके और इस वीडियो में हम माना व्रेदय से रेलेटेड जितने भी इंपोर्टेंट टॉपिक हैं वो कवर करने वाले हैं और यह जो हमारा वीडियो है यह सात्वी कक्षा और दस्वी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इस डाइग्राम को देखते हैं और यहां समझने की कोशिश करते हैं कि यह डाइग्राम आपको क्या समझा रहा है सबसे पहले यह देखे हैं हमारे शरीर में जो मानव रिदय है वो हमारे शरीर में चेस्ट में left and side होता है तो ये मानव रिदय का position है ये स्थान है हमारे शरीर में यहीं से ये blood को pump करता है और ये जो आप जाल जैसा देख रहे हैं पूरे body में blue color और red color का ये pipelines हैं ये same वैसी pipelines हैं जैसा कि आप समझ सकते हैं कि आपके घरों में जो पानी के supply के लिए क्या होता है pipeline बिच्छा होता है आ ये arrangement हमारे body में भी है pipeline जैसा और उन pipeline में क्या होता है blood का flow होता है जो रक्त है वो बहता है उन pipelines में इसलिए हम इसको रक्त परी संचरन तंत्र भी कहते हैं रक्त परी संचरन तंत्र माना कि ये जो मानव रिदय है और ये जो रक्त वाहिकाएं हैं ये जो blue और red color में आप दे structure है हमारे शरीर के अंदर तो ये जो रक्त वाहिकाएं हो गई और ये मानव रिदय हो गई ये दोनों मिलके परी संचरन तंत्र का निर्माण करते हैं और इनकी वज़े से रक्त का पूरे body में परी संचरन होता है तो आपको ये समझ में आ गया कि परी संचरन तंत्र माना क् कि basically हमें उसमें किसको लेना है हमें उसमें लेना है माना वरिदय को और रक्त वाहिकाओं को रक्त वाहिकाओं मतलब pipeline हैं हमारे शरीर के अंदर जिन pipeline के अंदर रक्त बहता है तो अब रक्त वाहिकाओं के बारे में जान लेते हैं वाही क्या होती है इनको हमने तीन भागों में विभाजित करका है धमनी शिरा और केशी का अब इनके बारे में जानते हैं कि धमनी क्या है केशी का क्या है और शिरा क्या है धमनी ऐसी पाइपलाइन है जिसके अंदर रिदय से रक्त जो आता है वो धमनी में आता है और धमनी क पूरे शरीर की धमनियों में यह बहता है अब धमनी फिर अगर हम देखें तो धमनी से कुछ शाखाएं निकली होती हैं और वो बहुत ही पतली पतली शाखाएं होती हैं जिनको हम केशिका कहते हैं अब जो केशिका है इनकी भीत्ती बहुत ही पतली होती है तो यहीं से जो गै पर आके स्वाशन तंतर का वीडियो देख सकते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम का वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर आपको यह ज्यादा अच्छे से समझ आएगा कि कैसे गैसो का आदान परदान केशिकाओं में होता है, नेक्स्ट देखते हैं शिराएं, जब यह अपस में मिल जाती हैं, और एक बड़े रक्त वाहिका के साथ जुड़ती हैं, तो उसको हम शिरा कहते हैं, अब यह जो शिरा है, यह ब्लू कलर का दिखाया गया है, क्यों? क्योंकि इनके अंदर ऐसा रक्त है, जिनके अंदर ऑक्सिजन की कमी है, और यह जो धमनिया है, इ ऐसा रक्त बहरा है, जिनके अंदर पूरा-पूरा ऑक्सिजन है, मिला हुआ है, बंधा है, और शिराओं के अंदर ऐसा रक्त बहरा है, जिनके अंदर ऑक्सिजन की कमी है, जिसकी वज़े से यह ब्लू कलर का दिखाया गया है, अब शिराओं का काम क्या है, कि पूरे शरीर से उन सभी रक्त को इकठा करना जिनके अंदर ऑक्सिजन की कमी है और रिदय की ओर लेकर जाना और धमनी का क्या कार है कि रिदय से ऑक्सिजन वाले रक्त को लेकर और पूरे शरीर में फैलाना ये काम है धमनी का नेक्स्ट जो इंपोर्टेंट डिफरेंस है कि ये जो धमनी है इसकी जो ये भित्ती है ये मोटी होती है क्योंकि जो ये हमारा मानव रिदय है ये पंप करता है रक्त को जब पंप करता है तो प्रेशर जादा होता है उस प्रेशर को मेंटेन करने के लिए क्या है कि ये जो ध काम पूरे श्रीय को ले जाना जिनके अिदर ऑक्सजन की कमी होती है हड्ट तक तो यहां जो रख्त है ये नीचे से उपर की दिशा में जा रहा है तो इस case में उतना pressure नहीं होता है तो इसलिए जो इनकी भित्ती है वो पतली होती है next अगर हम देखें तो शिराओं के अंदर valve होते हैं अब valve क्या है? इस diagram से आप समझ सकते हैं कि valve क्या है? ये जो दो structure आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये valve हैं ये क्या कर रहे हैं? ये जो red-red color के हैं RBC इनको उपर की दिशा में धक्का मार रहे हैं ताकि blood नीचे ना flow हो blood नीचे नहीं बहे blood उपर की दिशा में बहे तो उपर की दिशा में जाए तो उसके लिए ये valves होती हैं किसके अंदर? शेराओं के अंदर लेकिन ये धमनियों के अंदर नहीं होती हैं तो ये भी difference है और जो केशिकाए हैं इनकी बित्तिस बहुत-बहुत पतली होती है और इसलिए गैसो का आदान परदन केशिकाओं में होता है और जो शिरा हैं उनके अंदर ऐसे रक्त बहते हैं जिनके अंदर ऑक्सिजन की कमी होती है और केशिकाओं में आप कह सकते हैं कि दोनों ही प्रकार के रक्त होते हैं अब हमने रक्त वाहिकाओं के बारे में पढ़ लिया तो रक्त वाहिकाओं के अंदर का सीन देखने चलते हैं कि उनके अंदर का सीन क्या है तो रक्त वाहिकाओं के अंदर रक्त बहता है और रक्त के अंदर भी बहुत सारे चीज़े हैं तो उनको समझने की कोशिश करते हैं RBC है हमारे रक्त के अंदर प्लेटलेट्स हैं, डबलू बीसी हैं, डबलू बीसी को और भी प्रकार हैं लेकिन आप अपनी बड़ी कक्षाओं में उनको जानेंगे कि क्या है डबलू बीसी के और भी प्रकार और यह जो तरल पदार्थ है, जिसके अंदर यह सारे अन्य पदार्थ धसे हुए होते हैं और फ्लो होते हैं, तो उनको हम plasma कहते हैं तो बेसिक लिए आपको इतना याद रखना है कि हमारे रक्त के अंदर RBC हैं और क्या हैं प्लेटलेट्स हैं WBC हैं और प्लास्मा हैं सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या है प्लास्मा है नेक्स देख लेते हैं मानवरेदय तो यह डाइगराम आपको अपकी NCRT में मिल जाएग आप पड़ सकते हैं और इनके अलग-अलग भाग भी पड़ सकते हैं महाधमनी शरीर के उपरी भाग से महाशिरा यह है और यहां पे डाइगराम में बना नहीं है यहां निचला महाशिरा भी होता है जो निचले भाग से oxygen के कमी वाले रक्त को लेकर जाता है रिदय तक तो तो नीसे निलाय, नीसे नीचे, यह आप हिंट ले सकते हैं, नीसे निलाय, नीसे नीचे, तो नीचे वाले निलाय होते हैं, उपर वाले अलिंद होते हैं, यह हमारा दाया साइड होता है, यह हमारा बाया साइड होता है, और फुस फुस धमनियां जो हैं, वो क्या करती हैं, वो दाया निलय से रक्त को लेकर कहा जाती है, हमारे फेंफडों के पास, कूपीकाओं के पास लेकर जाती है, और जो कूपीकाओं से जब क्या होता है वहाँ पर, कूपीकाओं के पास जो गैसे हैं, और कार्बन डायोकसईड इनका जबादान प्रदान हो जाता है, तो वहाँ से जो रक्त है, जो औक्सिजन की मात्रा से प्रचुर हो गया है, उसको लेकर आती हैं कहां हमारे रिदय में, लेकिन रिदय में किस भाग में लेकर आती है बाया अलिंद में लेकर आती है तो ये तो चित्रा आपको मिल जाएगा आपके NCRT से आप महाँ से देख सकते हैं और इस डाइग्राम से arrow से आप समझ सकते हैं कि पहले ब्लड कहां आया, फिर कौन से भाग में गया, फिर कहां गया, यह एरो के help से आप समझ सकते हैं। अब मैंने कोशिश की है मानव रिदय के उपर कुछ नोट्स बनाने की, तो अब नोट्स को देख लेते हैं, जिनसे आपके बहुत सारे concept क्लियर हो जाएंगे। मानव रिदय एक पेशियांग है, जिसका आकार हमारी मुठी के बराबर होता है, अगर आप सोचना चाहते हैं कि आपके अंदर जो रिदय है, उसका आकार, उसका size कितना होगा, तो आप अपनी मुठी बना कर देख सकते हैं, जितनी बड़ी आपकी मुठी होगी, लगभग उतना ही आपका रिदय भी है, वही size आपके रिदय का है, और यह है pericardial cavity में इसे थे हैं, मतलब हमारे शरीर में जिस जगह है ये, तो उस जगह को हम कहते हैं pericardial cavity, इसकी बाहरी परत pericardium कहलाती है, और pericardium दोहरी परत वाली होती है, बाहरी परत को parietal pericardium कहते हैं, अ आप क्रीम कलर का एक लेयर देख रहे हैं, ये है बाहरी परत और ये दोहरी परत वाला है, तो बाहरी परत को हम क्या कहते हैं, pericardium कहते हैं, pericardium कितने परत वाला होता है, दो परत वाला, तो इसमें भी जो बाहर वाला होता है, उसको parietal pericardium कहते हैं, और अंदर वाले को वो यह है यह वाला हमारा हो जाएगा बाहर वाला परिकार्डियम पराइटल परिकार्डियम और जो यह इनर वाला है यहां पर यह है हमारा बिसरल परिकार्डियम इसके बीच में जो यह खाली जगह है उसको हम कहते हैं पराइटियल परिकार्डियल केविटी अब केविटी क मतलब खाली जगह लेकिन यह एक्चली में खाली नहीं है यहाँ पे एक दरव्य है और उस दरव्य को कहते हैं परिकार्डियल फ्ल्यूड इस परिकार्डियल फ्ल्यूड का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है क्योंकि यह हमारे रिदय को सभी प्रकार के जर्क से शौक से सुरक्षा प्रदान करती है तो इस परिकार्डियल फ्ल्यूड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है जो कि आपको याद रखना है अब अगर हम मानव रिदय की भीति की बात करें या दिवार की बात करें तो उनको तीन पर्तों में विभाजित किया गया है जो जो बीच वाली है उसको हम मध्य परत को हम कहते हैं मयोकाडियम और जो अंदर वाली है उसको हम कहते हैं एंडोकाडियम यहाँ पर मैंने फॉंट यूज किया है हिंदी में तो आप इसे समझ सकते हैं मानव रिदय में चार कोष्ट होते हैं दाया आलिंद, दाया निलाए, बाया अलिंध और बाया निलय अगर हम बात करें मचलियों में तो मचलियों में दो कोश्ठिय ही रिदय होते हैं एक निलय होता है और एक अलिंध होता है अगर हम बात करें बर्ड्स में पक्षियों में तो पक्षियों में जो रिदय होता है वो चार कोश्ठिय होता है और तो उनके अंदर भी चार कोश्थियर में रिदय पाया जाता है और एक और रहे गया रेप्टाइल्स में अगर हम रेप्टाइल्स की सरी स्रीप वर्ग की अगर हम बात करें तो उनके अंदर तीन कोश्ठिय रिदय पाया जाता है और रेप्टाइल्स के अंदर आपने class 9 में पढ़ा होगा सरीश्रीप गुरुप के अंदर class 9 में आपने पढ़ा होगा कि जो रिदय होता है वो तीन कोश्ठिय होता है लेकिन क्रोकोडाइल क्रोकोडाइल सरी स्रीप वर्ग में आ जाता है लेकिन क्रोकोडाइल के अंदर चार कोष्ठिय रिदाय होता है तो यह important आपको याद रखना है अगर हम बात करें कोकरोच की तो कोकरोच के अंदर 13 कोष्ठिय रिदाय होता है तो exceptional है यह भी आप याद र अब देखते हैं अच्छा ये भाग आप लोगों ने देख लिए अब इसमें देखेंगे कि जो हमारे ये अलिंद होते हैं इनकी जो भितियां होती हैं वो पतली होती हैं और जो निलय होते हैं इनकी भितियां मोटी होती हैं क्योंकि इनको प्रेशर से नीचे से रक्त को उप उपर की ओर फोर्स में भेजना होता है तो इसलिए जो निलाय होती हैं उनकी दिवारे मोटी होती हैं और अलिंद की दिवाले दिवारे पतली होती हैं ओके नेक्स्ट देखते हैं तीन बड़ी शिराओं के बारे में जानते हैं कि तीन बड़ी शिराएं कौन सी हैं उपरी महाशिरा जो की देख सकते हैं आप ये है जो की शरीर के उपरी भाग से कम ऑक्सिजन वाले रक्त को लेकर आती हैं कहां दाया अलेंड में यहां पर डाइ और निचली महाशिरा क्या करेगी शरीर के नीचे वाले भागों से रक्त को लेकर जाएगी कहां दाया अलेंद में एक और बच गया कोरोनरी साइनस अब अब देखने की कोशिश करते हैं कि ये कोरोनरी साइनस क्या है कोरोनरी साइनस भी एक महाशिरा की तरीके से ही काम करती है एक्चुली में होता क्या उपरी और निचली महाशिरा ने क्या किया वह आप समझ गए कि इन्होंने शरीर के उपरी और निचले भाग से ऐसे रक्त को जिसके अंदर oxygen की कमी हैं लेकर आए और कहां इकठा कर दिया दाया अलिंद में वैसे ही जो हमारा ये रिदय है ये इनकी जो कोशिकाएं हैं वो भी तो कारे कर रही हैं और इनके अंदर भी क्या हो रहा है कि रक्त के अंदर oxygen की कमी हो रही है तो ऐसा रक्त ऐसे रक्त को इकठा करते हैं coronary sinus और लेकर आते हैं कहां दाया अलिंद में कि sinus क्या है sinus बेसिकली आप यह समझ सकते हैं कि छोटी-छोटी जो veins है वेंस मतलब शिराएं जो चोटी-छोटी शिराएं हैं जब वो एक बड़ी शिरा के साथ जुड़ते हैं तो उसको हम sinus कहते हैं तो coronary sinus का काम भी same वही है जो उपरीशिरा और निचली महाशिरा का काम है सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि ये मानव रेदय से रेदय से ऐसे रक्त को इकठा करती है जिनके अंदर oxygen की मातरा कम होती है और ले जाकर कहा इकठा कर देती है दाया अलेंद में next slide यह slide बहुत ही important है इससे आप यह समझ सकते हैं कि जो मानावरिदय हैं उनके अंदर जो walls हैं वो कैसे खुलती हैं और कैसे बंद होती हैं और कैसे blood को आगे भेजती हैं तो इससे आपको समझ में आ गया होगा नहीं आया तो उसके लिए हमने अपना next slide include किया है और इसमें चलके देखते हैं coronary valve, coronary valve मतलब coronary sinus, coronary valve कहां होती है, coronary sinus में होती है, जो coronary sinus जहां से खुलती है और रक्त को, जो वी oxygenate रक्त होता है, वी oxygenate रक्त का मतलब होता है कि ऐसा रक्त जिसके अंदर oxygen की मात्रा कम है, वी oxygenate रक्त जब किसमें वो लेकर आती हैं, वी oxygenate रक्त रक्त दाया अलिंद में लेकर आती हैं, तो उनके मुहाने पर एक valve होता है, जो की रक्त को वापिस जाने से रोकता है, उसको हम कहते हैं, coronary valve, tricuspid valve, अब यह tricuspid valve और bicuspid valve क्या है, tricuspid valve जो होता है, वो होता है, हमारे यह दाया अलिंद और दाया निलाय के बीच में यह जो आप देख रहे हैं, इसको हम कहते हैं tricuspid valve, और ये रहा बाया अलिंद और बाया निलाय के बीच में है मीटरल वाल्व, इसको हम बाइकविड वाल्व भी बोलते हैं ये बंध होते हैं, खुलते हैं बंध होते हैं ताकि जो रखता हैं उनका circulation हो, उनका परिसंचरन हो नेक्स देखते हैं फुस-फुस शिरा हाँ यह आपको एदकना है जो फुस-फुस शिरा है यह वॉल्व रहीत होती है इसके अंदर वॉल्व नहीं होता है फुस-फुस वॉल्व कहां होता है दाया निलाय और फुस-फुस धमनी के बीच तो दाया निलाय कौन सा हो जाएगा यह हो जाएगा और फुस-फुस धमनी यह हो जाएगी ठीक है सारे धमनियों में ऑक्सिजनित रक्त बहता है लेकिन एक फुस-फुस धमनी ऐसी धमनी है जिसके अंदर वी ऑक्सिजनित रक्त बहता है इस बात को आपको ध्यान रखना है उसी तरीके से अगर हम नेक्स्ट देखें महाधमनी वॉल्व यह है महाधमनी वॉल्व और यह किसके बीच में है यह बाया निलय और महाधमनी यह महाधमनी और बाया निलय के बीच में है महाधमनी वॉल्व ये भी बंद होती है, खुलती है, बंद होती है, खुलती है, और उसी की वज़े से जो रक्त है हमारा वो बाया निलाय से महाधमनी में जाता है, अब बाइकस्पिट, राइकस्पिट का मतलब कि ये जो वाल्व हैं, ये तीन भागों में बटे हुए हैं, इसको जब आप ये लास्ट स्लाइड देखेंगे, तो यहां से अच्छे से क्लियर आएगा, ये देखें, एक, दो, तीन, तीन भागों में बटा हुआ है, तो इसलिए हम इसको ट्राइकस्पिट कहते हैं, ये भी तीन भागों में बटा हुआ है, ये दो भागों में बटा हुआ है, जो पूरा खुल जा रहा है फिर बंद हो जा रहा है खुल जा रहा है फिर बंद हो जा रहा है तो यही काम है वॉल्प का खुलना बंद होना ताकि रक्त का जो बहाव हो वो एक दिशा में हो नीचे से उपर की दिशा में ना होकर कहां जाए अगर यह हम लेते हैं दाया निलाए तो दाया निले से किस में जाएगा? दाया निले से हमारा यह जाएगा जैसा कि मैंने आपको बताया फुस्फुस धमनी फुस्फुस धमनी है यह ब्लू कलर वाला ओके तो next देखते हैं यह यह चक्र है इस चक्र को समझते हैं और इस चक्र को रिदय चक्र कहते हैं कि रिदय के अंदर कैसे क्या होता है उसको एक चक्र के form में समझते हैं और यह चक्र है यह अपने आपको repeat करता रहता है इसलिए इसको समझना जरूरी है क्योंकि बहुत ही बच्चों को यहाँ पे confusion होती है but don't worry हम यहाँ पे clearly इसको समझने की कोशिश करते हैं यह चक्र पूरा हो जाता है सिर्फ और सिर्फ 0.8 सेकिंड में यह बहुत ही important है सबसे पहला समझने की कोशिश करते हैं joint diastolic phase joint diastolic phase होता क्या है इसमें फेफडों से oxygen तुरूधिर पतली दीवार वाले बाएं अलिंद में आता है पहला point बी oxygen तुरूधिर उपरी और निचली महाशिरा और कोरोनरी sinus के द्वारा पतली दीवार वाले दाएं अलिंद में आता है यहां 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 इस condition में क्या है कि सारे जो यह चार कोश्ट हैं यह सारे एकदम relax एकदम आराम की अवस्था में हैं यहां पर कोई सिकूरन नहीं हुआ है सभी एकदम relax आराम दायक की स्थिती में हैं मतलब किसी भी तरीके का यहां पर सकुंचन नहीं हुआ है किसी भी कोश्ट में तो रक्त क्या हो रहा है पूरे शरीर से कहां आ रहा है दायालिंद में आ रहा है और फेफडों से कहां आ रहा है बायालिंद में आ रहा है तो ऐसी इस्थिती, जिस इस्थिती में चारों कोष्ट किसी में भी सकुंचन की इस्थिती नहीं हो, तो उसको हम कहेंगे Joint Diastolic Phase. फुस फुस शिरा वॉल्व और महा धमनी वॉल्व दोनों बंद होते हैं, ऐसी इस्थिती में ये दोनों ही वॉल्व, ये और ये फुस फुस शिरा वॉल्व है और ये फुस फुस यहां पर mistake हो गया है, फुस फुस धमनी वॉल्व होना चाहिए यहां पर, फुस फुस धमनी है ये तो फुस फुस धमनी वॉल्व होना चाहिए आप इसको correct कर लेना यहाँ mistake है फुस फुस धमनी वॉल्व और महा धमनी वॉल्व ये ये महा धमनी वॉल्व ये दोनों ही इस time बंद होते हैं तो ये पहला phase है next देखते हैं जब ये अलिंद हैं ये सिकुड़ जाते हैं तो क्या होता है जैसे ही ये दोनों अलिंद सिकुड़ते हैं तो सारा का सारा रक्त निलाय में चला जाता है और जैसे ही ये सिकुड़ते हैं वैसे ही क्या होता है ये जो हमारे वॉल्व हैं ये खुल जाते हैं, आर्ट्रियों वेंट्रिकूलर वॉल्व खुल जाते हैं जब बाया और दाया अलिंद सिकूरता है तब ऑक्सिजनी तर वी ऑक्सिजनी तुरुदिर अपने अपने निलाय में चले जाते हैं पहला पॉइंट आपको यह याद रखना है ट्राइकस्पिड वॉल्व बायकस्पिड वॉल्व पूरी तरह खुल जाते हैं जिससे दोनों अलिंद पूरी तरह से खाली हो जाते हैं मतलब ये ये दोनों ये ट्राइकस्पिड ये बायकस्पिड दोनों ही वॉल्व खुल जाते हैं और पूरा का पूरा खाली हो जाता है हमारा अलिंद, अंत में अलिंद पुना शिथिल हो जाते हैं, मतलब एकदम आराम की सिति में हो जाते हैं, पहले सिकुड़े होते हैं, फिर एकदम रिलाक्स हो जाते हैं, आराम की सिति में हो जाते हैं, जिसको हम शिथिल होना भी कहते है तो उसके बाद यह शिथिल हो जाते हैं नेक्स्ट देखते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल मतलब निलय का सिकुड़ना पहले यह चार एकदम आराम की इस्तिती में थे यह शिथिल अवस्था में थे उसके बाद सिकुड़े कौन? अलिन तो सारा जो रक्त है वो कहां चला गया? निलय में चला गया और जब सारा रक्त निलय में आ गया तो उसके बाद फिर से यह शिथिल हो गया एकदम आराम की इस्तिती में हो गया जब अलिन फिर से आराम की इस्तिती में आ गया तो उसके साथ साथ निलय ने सिकुड़ना शुरू कर दिया जब निलय शीकुरना शुरू करेंगे तब क्या होगा उसके बाद जो बलड जाएगा निलय से जाएगा फुस फुस धामनी में और वाय निलय से जाएगा हमारे महा धामनी में तो इस वक्त क्या होता है कि ये जो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व हैं ये बंध होते हैं एक आवाज के साथ जो ये बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व बंध होंगे एक आवाज के साथ उस आवाज को कहा जाता है लब और ये रिदे से निकलने वाली पहली आवाज होती है जो कि महाधमनी में उस वक्त ये दोनों बंद होते हैं और बंद होने के साथ एक आवाज आती है लब ये पहली आवाज होती है हमारे रिदे से निकलने वाली अब दूसरा पॉइंट देखते हैं फुसफुस वाल्व और महाधमनी वाल्व निलेओं के सिकुरने के दोरान खुल जाते हैं, जिसके कारण रक्त, जिसके कारण बाया निलाय, ओक्सिजनित रुधिर, सबसे बड़ी धमनी, महा धमनी के द्वारा शनीर में बेजता है, और दाया निलाय क्या करता है, फुस फुस धमनी द्वारा रुधिर को ओक्सिजनी क परन के लिए फैफ़रों में बेजता है तो यह तो बात आपको समझ में आ गई अंत में क्या होता है कि जो निला हैं फिर से शितिल ओने लगते हैं पहले शिकूडने लगे थे, शिक्ूडने के बाद इन्हों ने बलड को उपर की दिशा में भेज दिया, अब उसके बाद फिर से ये एकदम आराम की सित्य में आ जाएंगे, शित्यल अवस्था में आ जाएंगे, तो हमारे जो ये अलिंध हैं ये तो पहले से शितिल अवस्ता में होते हैं अब इस वक्त क्या हो रहा है फुस फुस वॉल्व और महादमनी वॉल्व निलेओं के शितिल होने के दोरान बंद होते हैं ये फुस फुस वॉल्व और महादमनी वॉल्व ये दोनों ही बंद होते हैं जब निले शिथिल होते हैं तब ये दोनों बंद होते हैं तो फिर से एक आवाज आती है जिसको कहते हैं डब अब ये रिदे से निकलने वाली दूसरी आवाज होती है तो इस तरीके से आपको याद रखना है रिदे से दो प्रकार की आवाज निकलती है लब और डब लब निकलती है जब ट्राइकस्पेड बाइकस्पेड वाल्व बंद होते हैं और डब निकलती है जब हमारे फुस-फुस वाल्व और महाधमनी वाल्व बंद होते हैं तब फुस-फुस वाल्व और महाधमनी वाल्व के बंद होते ही ट्राइकस्पेड बाइकस्पेड ओप्री और निचली महाशीरा कोरूनरी साइनस के द्वारण पतली दिवार वाले ढायानलिंद में आता है और फिर से क्या होता है ये छक्र जो है रक्त दाया निलाय है तो दाया निलाय से कहां से जाएगा दाया निलाय के बाद फुस-फुस धमनी में जाएगा फिर दोनों फेपड़ों तक पहुचेगा फिर वहां कूपी काओं के पास रक्त का रक्त के अंदर से गैसो का आधान प्रदान होगा फिर ऑक्सिजनित रुध फिर से कहां आजाएगा हमारे रिदय के कौन से कोष्ट में आएगा दाया बाया अलिंद में आएगा दाया नहीं बाया अलिंद में आएगा फिर अलिंद में आने के बार पाचवे नमबर पे कहां गया बाया निलाय में गया फिर निलाय से महाधमनी में गया महा धामनी से फिर शरीर के उपरी भागों में और शरीर के निचले भागों में फैल गया फिर क्या हुआ कि शरीर से वी ओक्सिजनित रुधिर इकठा हुआ और फिर वी ओक्सिजनित रुधिर इकठा हुआ शरीर के उपरी भाग से भी और निचले भाग से भी और फिर महाशिराओं के द्वारा वे कहां तक पहुँचा वे फिर से दाया लिंद में पहुँचा तो इस तरीके से ये चक्र चलता ही रहता है तो I think आपको मानाव शरीर में परीशंच्रन तंतर समझ में आ गया होगा कोई भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं मैंने कोशिश की है अपनी छोटी सी ताकि आपको ये कॉंसेप्ट समझ में आए कोई भी डाउट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट कर सकते हैं